UttarPradesh के most wanted gangster VikasDubey को आज सुबह मध्य प्रदेश के उज्जैन में पकड़ लिया गया, लेकिन उसने सरेंडर किया या वे गिरफ्तार हुआ, इसे लेकर पुलिस की कहानी में झोल ही झोल है। दरअसल VikasDubey की गिरफ्तारी जिस नाटकीय ढंग से हुई, उसने अनेक सवाल खड़े किए। मंदिर परिसर में सुरक्षा के लिए तैनात कर्मचारी द्वारा विकास को देखने की सूचनाएं आई। इसके बाद उसने तत्काल आला अफसरों को अलर्ट किया और पुलिस ने विकास को आसानी से हिरासत में ले लिया। विकास की गिरफ्तारी से ठीक पहले मीडिया भी मौके पर पहुंच गया। मीडिया कर्मियों ने विकास को ले जाने की घटना की रिकॉर्डिंग की। मीडिया के सामने पुलिस ने तो कुछ नहीं कहा, लेकिन विकास ने खुद आगे आकर चिल्लाते हुए कहा, मैं VikasDubey हूं, कानपुर वाला। ऐसे में सवाल ये है कि क्या खुद को बचाने के लिए रची VikasDubey ने साजिश? क्या VikasDubey की गिरफ्तारी सुनियोजित तरीके से की गई? हरियाणा के फरीदाबाद से एमपी के उज्जैन कैसे पहुंचा विकास? क्या VikasDubey को जानबूझकर गिरफ्तार कराया गया है? पर्दे के पीछे कौन है खूंखार अपराधी VikasDubey का रखवाला? देखिए हमारी इस विशेष रिपोर्ट में विकास के इस अजब सरेंडर की गजब कहानी। जिस VikasDubey के लिए हर बॉर्डर पर निगरानी रखी जा रही थी, हर चेहरे से मास्क हटाकर देखा जा रहा था, वो आखिर उज्जैन के महाकाल तक कैसे पहुंच गया? क्या VikasDubey एक बार फिर यूपी पुलिस को चकमा देने में कामयाब रहा या फिर उसके कनेक्शन एक बार फिर यूपी पुलिस पर भारी पड़ गए? महाकाल के दरबार में विकास की गिरफ्तारी का आखिर पूरा सच क्या है? फरीदाबाद से कल भागा विकास दिल्ली में हो सकता है, इसकी जानकारी थी, लेकिन वो मध्य प्रदेश में दबोचा गया या फिर यूं कहें कि उसने प्लानिंग के तहत सरेंडर किया। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि फरीदाबाद से उज्जैन तक का सड़क मार्ग से रास्ता करीब 12 घंटे का है। राज्यों की सीमाओं को उसने पार कैसे किया? सरगर्मी से तलाश में जुटे पुलिस दलों को उसने आखिर चकमा कैसे दिया? मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह ने भी ट्वीट कर इसे प्रायोजित सरेंडर होने की आशंका जताई है और ये आशंका सही भी प्रतीत होती है, क्योंकि बुधवार को यानी दुबे की गिरफ्तारी से ठीक एक दिन पहले ही महाकाल थाने के इंचार्ज का ट्रांसफर हुआ था। इसके अलावा सूत्रों के मुताबिक बुधवार रात करीब 8 बजे उज्जैन एसपी और डीएम दोनों ही महाकाल मंदिर आए थे। यहां पर न सिर्फ उन्होंने सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लिया, बल्कि कुछ देर तक उन्होंने बंद कमरे में बैठक भी की थी। इससे 2 दिन पहले ही मध्य प्रदेश की पूर्व सीएम और बीजेपी की कद्दावर नेता भी महाकाल पहुंची थी। बताया जा रहा है कि VikasDubey को लेकर बीजेपी में भी तो फाड़ हो गया है। बीजेपी का आरएसएस समर्थित वर्ग जहां VikasDubey को बचाने में जुटी है, वहीं दूसरा वर्ग VikasDubey को सलाखों के पीछे देखना चाहता है।
शक इसलिए और गहरा होता जा रहा है क्योंकि पुलिस के अनुसार पकड़े जाने पर विकास ने सुरक्षा कर्मियों से हाथापाई की और भागने का प्रयास किया, लेकिन पुलिस के ये दावे गले नहीं उतर रहे। विकास बेहद शातिर और क्रूर है, ऐसे में वह निहत्था रहे, पुलिस उसे आसानी से पकड़ ले, ये बातें हजम होने लायक नहीं हैं। VikasDubey और उसके गैंग के हमले में शहीद हुए पुलिस वालों के परिजनों ने भी विकास की मध्य प्रदेश में कथित नाटकीय गिरफ्तारी पर सवाल उठाए हैं। परिजनों ने संकेतों में आरोप लगाया है कि विकास की गिरफ्तारी फिक्सिंग है, इसलिए हम ये कह रहे हैं कि ये सरेंडर नहीं बल्कि VikasDubey को बचाने की सोची समझी साजिश है। इसी प्रकार की बड़ी खबरों में बने रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।